नमस्कार। भारत का बंटवारा एक ऐसी त्रासदी थी जिसमें लाखों लोगों ने अपना घर खोया, अपने परिवारीजनों को खोया और बहुत कुछ झेला। लेकिन सबसे बड़ा शिकार जो इस त्रासदी में बनी वो महिलाएँ थीं। उनकी कुछ कहानियाँ कभी कभी सामने आ जाती हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा कहानियाँ हैं कि उनमें से सारी कहानियाँ सामने नहीं आ सकती, असंभव है वो कार्य। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, जिस रचना के बारे में बात करने जा रहे हैं, वो भी एक ऐसी रचना है जो महिलाओं से संबंधित त्रासदियों को सामने लेकर आती है। Urvashi Butalia की रचना है The Other Side of Silence, Voices from the Partition of India Memory. तो इस किताब में Urvashi Butalia ने कुछ ऐसी कहानियाँ सुनाई हैं, अनसुनी कहानियाँ, जहाँ पार्टीशन के दौरान, बंटवारे के दौरान महिलाओं ने जो बर्दाश्त किया वो उन्होंने अपनी जुबानी बताया है। तो कुछ इंटरव्यूज़ पर बेस्ड है ये किताब। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। पहले हम अबाउट द ऑथर यानी लेखिका के बारे में जान लेते हैं। Urvashi Butalia an Indian feminist writer. Urvashi Butalia एक भारतीय फेमिनिस्ट लेखिका हैं। फेमिनिस्ट आप जानते ही हैं, जो नारीवादी सिद्धांतों को प्रेरित करते हैं, वो फेमिनिस्ट कहलाते हैं। पब्लिशर हैं, प्रकाशक हैं, वो एक्टिविस्ट हैं, मतलब कार्यकर्ता हैं, जो समाज में न्याय की लड़ाई लड़ते हैं वो हैं। वॉज बॉर्न इन अम्बाला, इनका जन्म अम्बाला में हुआ था, हरियाणा में, इन 1952। ये डेट आपको याद रखनी है। She studied at University of Delhi and University of London. तो उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है और फिर लंदन यूनिवर्सिटी से की है। Her parents are Subhadra and Joginder Singh Butalia, ये उनके माता पिता का नाम है। She teachers at the Delhi University, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में वो शिक्षण कार्य करती हैं। Butalia's main areas of interest are the partition and oral histories from a feminist and left wing perspective. तो बुटालियाज मेन एरियाज यानी बुटालिया के जो मुख्य क्षेत्र हैं, ऑफ इंटरेस्ट माने रुचि के, यानी जिन क्षेत्रों के बारे में वो लिखती हैं वो हैं आर द पार्टीशन, एक तो भारत का बंटवारा, एंड ओरल हिस्ट्रीज और मौखिक इतिहास, यानी लोगों, एक तो इतिहास वो है जो लिखा हुआ है, एक लोगों के जहन में है, उनकी मेमोरीज में है, उनकी यादों में है, तो वो ओरल हिस्ट्री है। फ्रॉम अ फेमिनिस्ट यानी नारीवादी and left wing perspective. Left wing होते हैं, एक तो राइट विंग होता है, एक लेफ्ट विंग होता है। तो जो राइट विंग वाले होते हैं वो दक्षिणपंथी कहलाते हैं और जो लेफ़्ट विंग वाले हैं वो वामपंथी कहलाते हैं। इनमें इनके विचार कभी नहीं मिलते, अक्सर आपस में टकराते रहते हैं। तो ये लेफ़्ट विंग पर्सपेक्टिव है, इनका जो दृष्टिकोण है, इनका जो पॉइंट ऑफ़ व्यू है वो वामपंथी है। She has written, उन्होंने लिखा है ऑन जेंडर यानी लिंग भेद पर, कम्युनलिज्म यानी सांप्रदायिकता पर, फंडामेंटलिज्म यानी रूढ़िवादिता पर, जब अपने ही धर्म को आप श्रेष्ठ मानते हैं तब आप फंडामेंटल होते हैं, फंडामेंटलिस्ट होते हैं, एंड मीडिया, और मीडिया के बारे में उन्होंने लिखा है। With Ritu Menon she co founded Kali for women, ये आपको याद रखना है, यानी रितु मेनन के साथ मिलकर उन्होंने काली फॉर विमेन की स्थापना की। India's first exclusively feminist publishing house, तो ये भारत का पहला केवल महिलाओं के लिए प्रकाशन था। टू प्रोवाइड अ फोरम, इसके माध्यम से उन्होंने एक मंच उपलब्ध कराया फॉर विमेन राइटर्स यानी महिला लेखिकाओं के लिए। क्रिएटिव एंड एकेडमिक्स यानी जो सृजनात्मक और पठन पाठन से संबंधित महिलाएँ थीं उनको एक मंच उपलब्ध कराया। इन 2003, 2003 में Butalia and Menon parted ways, तो इन दोनों के रास्ते 2003 में अलग हो गए। She went on to set up her own publishing house, फिर बुटालिया ने और यानी Urvashi Butalia ने अपना खुद का पब्लिशिंग हाउस सेटअप किया, स्थापित किया, जिसका नाम है जुबान बुक्स। ये भी आपको याद रखना है। This publishing house published fiction and academic books, तो ये जो प्रकाशन है जुबान बुक्स, इसने फिक्शन यानी कि कहानियाँ, उपन्यास और एकेडमिक बुक्स जो कि आपके सिलेबस से रिलेटेड होती हैं वो सभी तरह की पुस्तकें प्रकाशित की हैं। On, for, by and about women in South Asia, तो जुबान बुक्स महिलाओं से संबंधित यानी ऑन महिलाओं के ऊपर, फॉर महिलाओं के लिए, बाय महिलाओं के द्वारा एंड अबाउट माने बारे में, तो महिलाओं के बारे में, साउथ एशिया की महिलाओं के द्वारा, महिलाओं के बारे में, महिलाओं के लिए, तो ये उद्देश्य है जुबान बुक्स का। Butalia is an associate of Women's Institute for Freedom of Press, तो Urvashi Butalia Women's Institute for Freedom of Press से जुड़ी हुई हैं। In 2000 she won the Pandora Award from Women in Publishing, तो ये एक संस्था है इंग्लैंड की, तो उसने पेंडोरा अवार्ड इनको दिया। संस्था का नाम क्या है? विमेन इन पब्लिशिंग। ये 2000 में उनको मिला। तो ये मल्टीपल चॉइस questions अगर अक्सर इसी तरीके के होते हैं तो इन फैक्ट्स को आप याद रखिएगा।
In 2011 she was awarded the Padma Shri by the government of India. ये भी आपको याद रखना है 2011 में भारत सरकार के द्वारा इनको पद्मश्री सम्मान दिया गया। In collaboration with Ritu Menon Ritu Menon के साथ मिलकर she wrote उन्होंने लिखा इन अदर वर्ड्स ये रचनाएँ हैं। New writing by Indian women and making a difference feminist publishing in the South. In collaboration with Tanika Sarkar और तनिका सरकार के साथ मिलकर उन्होंने लिखा है she wrote women and the Hindu right a collection of essays and women and right wing movements Indian experiences. She also wrote इसके अलावा उन्होंने और लिखे हैं speaking peace women's voices from Kashmir and women and partition तो ये सारी रचनाएँ हैं, इनको याद रखिएगा, ये सब भी मल्टीपल चॉइस questions में अक्सर आपसे पूछी जाती हैं। फिर अब देखिए अबाउट the work यानी जो आपके सिलेबस में है रचना, उसके बारे में देखिए। The other side of silence ये रचना आपके सिलेबस में है voices from the partition of India यानी भारत के बंटवारे की कुछ आवाज़ें हैं 1998 में लिखी हुई है। By Urvashi Butalia is an oral history यानी एक मौखिक इतिहास है ऑफ the experiences किसका? अनुभवों का एंड आफ्टरमैथ और जो बाद में हुआ of the partition of India and Pakistan Bharat और पाकिस्तान के बंटवारे के बाद जो घटनाएँ घटित हुई उनके बारे में। The book focuses on the Hindus and Sikhs in the Punjab region. तो अब क्योंकि ये खुद भी उधर अम्बाला हरियाणा की तरफ पैदा हुई हैं, पंजाब हरियाणा, तो ये किताब मुख्यतः हिंदू और सिखों के साथ जो हुआ उन पर फोकस्ड है, उन पर ध्यान केंद्रित करती है। Who crossed the newly created border, who cross जिन्होंने पार किया, द न्यूली क्रिएटेड जो हाल ही में बना था, है ना, रेड क्लिफ ने बनाया थी, एक रेखा खींच दी रेड क्लिफ ने आके, जो बंदा कभी इससे पहले इंडिया नहीं आया था उसको क्या मालूम कि इंडिया क्या है, और आकर उसने एक लाइन खींच दी। खैर, तो जो न्यूली क्रिएटेड बॉर्डर था, जो नया पैदा किया एक border leaving Pakistan and India, तो इस बॉर्डर के आर पार जो लोग आए थे सिख और हिंदू यानी पाकिस्तान रीजन से, उन पर केंद्रित है। The book is a mix of the lengthy transcripts from interviews with participants and her own commentary on the stories told by the participants. तो the book, ये जो किताब है, is a mix, एक मिश्रण है ऑफ the lengthy transcripts, यानी जो लंबे लंबे इंटरव्यूज़ हैं और विद द पार्टिसिपेंट्स यानी जो लोग, जिन लोगों ने इस त्रासदी को झेला था तो उनके लंबे इंटरव्यूज़ इस किताब में शामिल हैं। एंड हर ओन कमेंट्री और साथ में वो अपनी खुद की टिप्पणियाँ भी करती हैं on the stories told by the participants जो कहानियाँ उन लोगों ने सुनाई हैं। And the official history of partition साथ में इस किताब में जो औपचारिक इतिहास है भारत के पार्टीशन का, वो भी है। The telling of these stories often happened in groups तो ये कहानियाँ अक्सर समूहों में सुनाई गई हैं वेयर इन जिनमें के विमेंस वॉइसेस महिलाओं की आवाज़ें वर ऑफन साइलेंस्ड अक्सर उनको चुप करा दिया गया था एज मार्जिनलाइज्ड मार्जिन हाशिया होता है मार्जिनलाइज्ड वो लोग होते हैं जो हाशिए पर हो, होते हैं। तो औरतों की आवाज़ें अक्सर हाशिए पर ही रहती हैं। Though the book is not only about women हालाँकि ये पुस्तक, ये किताब न केवल महिलाओं के बारे में है। द स्टोरीज are written ये जो कहानियाँ हैं लिखी गई हैं from an explicitly female framework यानी महिलाओं के दृष्टिकोण से ही सुनाई गई। हालाँकि केवल महिलाओं की बात नहीं है यहाँ पर पूरे इतिहास की बात की गई है। Resulting in an increased attention to historically marginalised voice तो रिजल्टिंग यानी इसका परिणाम ये हुआ है कि एन इंक्रीज्ड अटेंशन ज़्यादा ध्यान दिया गया टू हिस्टोरिकली यानी ऐतिहासिक रूप से जो मार्जिनलाइज्ड वॉइसेस हैं, हाशिए की आवाज़ें हैं जो कि अभी तक दबी हुई थी, उन पर अब ज़्यादा ध्यान गया लोगों का। The book is divided into eight chapters तो ये ज़रूर आपको याद रखना है कि इस किताब में आठ अध्याय हैं। Beginning blood facts women honour children margins and memory और आपके सिलेबस में जो आपको डिटेल में पढ़ना है चैप्टर वो मेमोरी है। हालाँकि आपको पूरी बुक के बारे में ही जानना है, क्योंकि questions जब पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में अगर आपका डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होता है तो पूरी बुक से ही आपको पूछे जाएँगे। और मेमोरी पर ख़ास फोकस करना है आपको। चलिए इस बुक का एक पूरा रिव्यू देख लीजिए। There is no way we can begin to understand what partition was यानी there is no वे कोई तरीका नहीं है। वी कैन बिगिन हम, जिससे हम शुरू कर सकें टू अंडरस्टैंड समझना what partition was के बंटवारा क्या था अबाउट यानी किसके बारे में था। Unless we look at how people remember it यदि हम ये नहीं देखेंगे कि लोगों को ये कैसे याद है, यानी लोगों के जहन में, लोगों की मेमोरी में ये किस तरीके से बसा हुआ है।
Urvashi Butalia does an incredible job Urvashi Butalia ने एक अविश्वसनीय कार्य किया है इन डेलिनेटिंग यानी वर्णन करके एंड एक्सप्लोरिंग और खोज करके द हिस्ट्री ऑफ़ पार्टीशन बंटवारे के इतिहास की फ्रॉम एन ए पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव तो पॉलिटिकल राजनीतिक होता है और ये ए अलग नहीं होना चाहिए, साथ में ही होगा। तो ए पॉलिटिकल उसका उल्टा होता है गैर राजनीतिक, यानी इसमें उनकी कोई राजनीति नहीं है। तो एक गैर राजनीतिक दृष्टिकोण से उन्होंने बंटवारे के इतिहास को देखा है। From the perspective of memories is in the hands of in the minds of people और जो दृष्टिकोण है वो मेमोरीज यादों का है। इज्ड का मतलब जो कि छपी हुई हैं in the minds of people लोगों के दिमाग में। Rather than considering the victims of partition as mere numbers or informants तो जो विक्टिम्स हैं, जो शिकार हैं पार्टीशन के, बंटवारे के, उनको Urvashi Butalia केवल एक संख्या या फिर इन्फॉर्मेंट्स माने जो सूचना देने वाले हैं, सिर्फ़ वो नहीं मानती। She looks at them as human beings वो उनको इंसानों की तरह मानती हैं अपॉन हुज बॉडीज जिनके शरीरों पर एंड लाइव्स और जिनके ज़िंदगी में history has been played out यानी इतिहास खेला गया है। She brings their sufferings and pain she brings वो लाती हैं their suffering उनके कष्टों को एंड पेन और उनके दर्द को टू the four यानी सामने लाती हैं थ्रू फ़र्स्ट हैंड नैरेटिव्स तो फ़र्स्ट हैंड होता है जो आमने सामने आपको एक नॉलेज मिलती है। तो लोगों से खुद पूछा जिन लोगों ने इस त्रासदी को झेला है तो उनसे डायरेक्ट जो नॉलेज मिली है वो फ़र्स्ट हैंड कहलाती है। तो आ, सीधे तौर पर प्राप्त किए गए नैरेटिव्स हैं वर्णन हैं ऑफ़ पीपल लोगों के who have experienced यानी जिन्होंने अनुभव किया है जिन्होंने झेला है द पार्टीशन बंटवारे को इन their life time अपनी ज़िंदगी में। These narratives ये जो वर्णन है या ये जो कहानियाँ हैं आर वो हैं पॉइग्नेंट मतलब दर्द से भरी हुई, गंभीर हार्ट रेंचिंग दिल को ऐंठने वाली, दिल को झकझोरने वाली एंड सोलफुल और हमारी मतलब जैसे उन लोगों की आत्मा सामने निकल कर आ जाती है और हमारी आत्मा उसको अनुभव कर पाती है एट द सेम टाइम साथ में।
Opening a Pandora's box of emotions तो जब ये किताब हम पढ़ते हैं तो एक पेंडोराज बॉक्स खुलता है इमोशंस का, भावनाओं का। पेंडोराज बॉक्स एक ईडियम है जिसमें अगर आप उसको खोलते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें निकल कर सामने आती हैं जिन्हें समेट कर वापस आप उसमें नहीं रख सकते, है ना? पेंडोरा को दिया गया था बॉक्स ये कह के कि भाई इसको मत खोलना इसमें कुछ ऐसी चीज़ है जो वापस नहीं रखी जा सकेगी, लेकिन पेंडोरा को इतनी क्यूरियोसिटी हुई कि उसने वो बॉक्स खोल दिया और फिर जो चीज़ें निकली वो वापस कभी नहीं रखी जा सकी। तो इस किताब को जब हम पढ़ते हैं तो एक इमोशंस का ऐसा ज्वार उठता है जो हमारे दिल में वापस नहीं जा सकती, कहने का मतलब यह है। This book will surely take the reader to the lanes of erstwhile undivided India. तो this book ये किताब will surely take यानी पक्का ले जाएगी the reader पाठक को टू the lens यानी उन गलियों में ऑफ़ एर्स्टवाइल मतलब फॉर्मर जो कि पहले अनडिवाइडेड इंडिया थी यानी बंटवारे से पहले का भारत था। While providing a thick description of the nuances of this phenomenon called partition. और साथ ही ये किताब आपको वो भी दिखाएगी कि क्या न्यूएंसेस क्या परेशानियाँ इस चीज़ ने पैदा की जिसको हम पार्टीशन कहते हैं। इससे पहले आप लोगों ने मेरे साथ पढ़ा है पिंजर, जो कि अमृता प्रीतम का उपन्यास था और वो भी इसी तरीके से शुरू होता है, बंटवारे से पहले उसकी कहानी शुरू होती है और बंटवारे के बाद तक चलती है और वहाँ भी ऐसी ही त्रासदी दिखाई गई है महिलाओं के साथ कैसा कैसा बर्ताव हुआ था उस दौरान। तो वैसा ही आप यहाँ भी देखते हैं। अलॉन्ग विद पर्सनल इंटरव्यूज़ यानी व्यक्तिगत साक्षात्कारों के साथ she has also looked at diaries उन्होंने कुछ डायरीज का भी अध्ययन किया है और इसमें शामिल किया है। मेमोयर्स संस्मरणों को शामिल किया है। न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स अखबारों में जो खबरें छपी उनको शामिल किया है। लेटर्स ख़तों को शामिल किया है। एंड ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स और जो सरकारी दस्तावेज़ हैं उनको भी आ, उनका भी अध्ययन किया है और उनको शामिल किया है to bring out the myriad voices myriad मतलब काउंटलेस अनगिनत आवाज़ों को सामने लाने के लिए ऑफ़ इंडिविजुअल्स लोगों की that were lost जो कि खो गए इन द पॉलिटिकल फैक्ट्स राजनीतिक तथ्यों में। जक्स्टपोजिंग जक्स्टपोज का मतलब साथ साथ रखना। तो इन सब चीज़ों को these with accounts of her personal life तो उनके व्यक्तिगत जीवन के जो अनुभव हैं वो भी उन्होंने साथ में रखे हैं। She comes from a partition affected family वो खुद भी एक ऐसे परिवार से आती हैं जो कि इस बंटवारे से प्रभावित हुआ। हालाँकि वो खुद तो उन्नीस सौ बावन में पैदा हुई हैं आज़ादी के बाद, लेकिन उनका परिवार इस बंटवारे से प्रभावित हुआ था। Whereby her uncle and grandmother stayed back in what became Pakistan in 1947 तो उनके अंकल और उनके ग्रैंड मदर पाकिस्तान में ही रह गए। While the rest of her family जबकि उनका बाकी का परिवार माइग्रेटेड यानी आ गया to what would later become India जो बाद में भारत बना। She does provide a lesson or two तो वो एक दो सबक देती हैं ऑन रिफ्लेक्सिविटी रिफ्लेक्सिविटी आप आत्मचिंतन कह सकते हैं एंड फेमिनिस्ट रिसर्च मैथडोलॉजी है ना, और किस तरीके से नारीवादी या फिर स्त्रियों की जो स्थिति है उसके बारे में कैसे खोज की जानी चाहिए। While partition for us has been in the past बंटवारा हमारे लिए तो अतीत की बात है। Butalia brings forth the fact लेकिन बुटालिया इस तथ्य को सामने रखती हैं that it is very much a thing of the present कि ये वर्तमान की भी चीज़ है। द डिविजन्स क्रिएटेड then जो डिवीज़न जो बंटवारा उस वक्त पैदा किया गया lurks in the everyday lives of many lurks माने वो झांकता है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, बहुत सारे लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में स्टिल माने अभी भी। तो जो परिवार उस बंटवारे से प्रभावित हुए, वो आज भी पीड़ित हैं, यानी आज भी नहीं भुला पाए उन त्रासदियों को जो उनके साथ हुई। Focusing on the experiences of violence and pain यानी ये जो किताब है वो फोकस करती है, केंद्रित है ऑन द एक्सपीरियंसेस अनुभवों पर ऑफ वायलेंस हिंसा के एंड पेन और पीड़ा के ऑफ विमेन महिलाओं के चिल्ड्रन बच्चों के एंड दलित्स पर्टिकुलरली और ख़ास तौर पर दलितों के। She provides a feminist retelling of the history of partition तो वो नारीवादी दृष्टिकोण से पार्टीशन की हिस्ट्री को, बंटवारे के इतिहास को पुनः बताती हैं, सुनाती हैं। Organising them systematically into different chapters तो उन्होंने इसको व्यवस्थित तरीके से सुनाया है इस कहानी को अलग अलग चैप्टर्स में। She deals with each group with equal passion तो ये जो समूह हैं, चाहे वो बात जब औरतों की करती हैं या बच्चों की करती हैं या दलितों की करती हैं तो पूरे भाव के साथ, पूरी भावना के साथ उन्होंने वर्णन किया है।
बाय ड्राइंग अटेंशन यानी ध्यान खींचकर टू the innumerable innumerable माने अनगिनत इंसिडेंट्स घटनाएँ of rape abduction and forcible marriage of women तो महिलाओं के साथ ये सारी अत्याचार हुए हैं और ये आपने पिंजर में भी देखा था। आ, कैसे उठाकर ले जाया जाता है पुरों को और उसके साथ ज़बरदस्ती शादी की जाती है। तो ये एक घटना ऐसी नहीं थी, हज़ारों लाखों घटनाएँ ऐसी हुई थी। और ये यहाँ उनको दिखाया गया है इस कहानी इस किताब में भी। Often by members of their own community as against popular beliefs तो न केवल अपने दूसरे कम्युनिटी के, यानी जैसे आप पिंजर में देखते हैं तो एक हिंदू लड़की है और उसको एक मुसलमान के द्वारा उठा ले जाया जाता है, या फिर कोई मुस्लिम लड़की है तो उसको हिंदू के द्वारा उठा ले जा, जाता है। तो ये घटनाएँ तो कॉमन थी ही, लेकिन इसके अलावा अपनी कम्युनिटी के लोग भी ऐसा करते थे और मजबूरी का फ़ायदा उठाते थे। Followed by their forceful rescue और उसके बाद क्या हुआ कि ज़बरदस्ती उनको रेस्क्यू भी किया गया। अब जैसे आप देखते हैं पिंजर में कि उसको, उसके घर वाले कहते हैं पूरों के कि तुम चाहो तो तुम वापस चलो और तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, तुम्हें अपना लिया जाएगा, रामचरण जो हैं वो तुम्हें अपना लेंगे। लेकिन अब रशीद भले ही पूरों को उठाकर ले गया था और ज़बरदस्ती उसके साथ शादी की थी, लेकिन साथ में रहते रहते पूरों को रशीद से ही प्यार हो जाता है। तो अब ये फोर्सफुल रेस्क्यू कई महिलाओं का हुआ। तो अगर मान लीजिए ज़बरदस्ती पूरों को ले जाया जाता तो वो वहाँ भी खुश नहीं रहती, जैसे कि आपने वो जो सनी देओल की फ़िल्म थी गदर, वहाँ देखा था ज़बरदस्ती ले जाते हैं पिताजी अमीषा पटेल के। तो ये फोर्सफुल रेस्क्यू ऐसा, ऐसी घटनाएँ हुई थी, है ना। लड़कियाँ जैसे तैसे उन्होंने अपने समझौता कर लिया ज़िंदगी से और उन्हें अपने ज़बरदस्ती वाले हस्बैंड से प्यार हो गया, बच्चे हो गए, लेकिन उनको ज़बरदस्ती फिर से रेस्क्यू कर लिया गया। तो ये फोर्सफुल रेस्क्यू के एग्जाम्पल्स भी मिलते हैं। एज सेवरल विमेन, जैसा कि बहुत सारी महिलाएँ रेजिस्टेड, यानी उन्होंने विरोध किया their return, अपनी वापसी का, having found love and family, क्योंकि उनको मोहब्बत मिल गई, उनको परिवार मिल गया। एंड their abductor husband, यानी जो एबडक्टर था, जो उनको उठा कर ले गया था, किडनैप करके ले गया हस्बैंड, उसके साथ उनको मोहब्बत हो गई और उनको परिवार उन्होंने बसा लिया। फ्रॉम the enemy nation, यानी जो दुश्मन देश थे उनमें उनको प्यार हो गया, लेकिन ज़बरदस्ती उनको ले जाया गया वापस। She shows how ideas of home, community, belonging, honor and nation were inscribed into bodies of women. यानी ये सारी चीज़ें कैसे महिलाओं के शरीर को प्रभावित करती हैं, है ना। ये होम घर है, कम्युनिटी समुदाय है, बिलोंगिंग यानी अपनापन है, ऑनर सम्मान है, नेशन राष्ट्र है। तो आ, कैसे वो प्रभावित हुई इन सारी चीज़ों से, ये इस किताब में दिखाया गया है।
वो जो मैं आपको बीच बीच में और एग्जाम्पल दे रही हूँ, पिंजर का जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, गदर फिल्म का एग्जाम्पल दिया, वो आप अपने आंसर में लिख सकते हैं, है ना, कंपैरिजन के लिए। और वैसे भी लिटरेचर एंड फिल्म्स ये आपका एक पेपर भी है जो आप पढ़ेंगे इसके बाद। मास अबॉर्शंस कॉल्ड सफाया, और बहुत सा, बहुत आयत में अबॉर्शन कराए गए, यानी कोई महिला अगर माँ बनने वाली थी लड़की तो उनके बच्चों को उनके गर्भ में मारा गया और जिसको सफाया कहा गया। Performed on such recovered women, यानी ऐसी औरतें जिनको वापस लाया गया, यानी अगर वो मुस्लिम घर में रह रही थी तो हिंदू फैमिली उसको वापस ले आई, या हिंदू घर में रह रही थी तो मुस्लिम फैमिली उसको वापस ले गई। तो अगर वो माँ बनने वाली थी तो उनके साथ ये ज़्यादती की गई। And the mass suicide of several women, बहुत सारी महिलाओं ने आत्महत्याएँ की। That are now garbed in the language of valour and sacrifice, और उसको बड़ी बढ़ा चढ़ाकर नाम दिया गया उनको, और उनको कहा गया कि ये वेलर था, उनकी हिम्मत थी, उनकी हिम्मत की दाद दी गई। To avoid being raped by people of opposite faiths, है ना, बचने के लिए दूसरे समुदाय के लोगों के द्वारा ज़्यादती किए जाने से बचने के लिए बहुत सारी लड़कियों ने आत्महत्या की, महिलाओं ने आत्महत्या की। Are some other shocking details that the book elaborates upon. तो ये सारी एकदम शॉक करने वाली, धक्का पहुँचाने वाली डिटेल्स हैं जो इस किताब में सुनाई गई हैं, दिखाई गई हैं, जिनका वर्णन किया गया है। Interestingly though, Butalia refrains from painting a merely gloomy picture and goes to demonstrate how partition also provided many women with opportunities to move into the public sphere. तो केवल ये ऐसी ग्लूमी पिक्चर, यानी ये ऐसी गंभीर और उदासी से भरी हुई तस्वीर ही पेश नहीं की है उन्होंने, कुछ अच्छी तस्वीर भी दिखाई है और ये दिखाया है कि कैसे कुछ महिलाओं को अपॉर्चुनिटी मिली, अवसर मिला पब्लिक स्फीयर में आने का, यानी आ, समाज में आने का, एक्टिविस्ट बनने का, ऑफन एज सोशल वर्कर्स, यानी सामाजिक कार्यकर्ता वो बनी, working in the Indian states recovery and relief operations. तो जो सरकार के द्वारा रिकवरी और रिलीफ ऑपरेशंस चलाए जा रहे थे उसमें इन महिलाओं ने काफ़ी मदद की। She also attempts to extract the experiences of children. बच्चों के एक्सपीरियंसेस भी उन्होंने इस किताब में दिखाए हैं। सर्वाइवर्स ऑफ पार्टीशन, यानी वो बच्चे जो इस पार्टीशन में सर्वाइव करे, बच गए, जिंदा बच गए, who have faced several psychological issues later in their lives. लेकिन बाद की ज़िंदगी में बहुत सारे मनोवैज्ञानिक समस्याएँ इन बच्चों ने फेस की। Apart from them the children born out of illegal bonds, तो कुछ महिलाओं की तो शादी से बच्चे हुए, कुछ महिलाओं के इलीगल भी तरीके से भी बच्चे हुए, मतलब सिर्फ उनके साथ ज़्यादती की गई और उनसे शादी नहीं की गई, तो ऐसे भी काफ़ी बच्चे थे।
Were often a source of anxiety, shame and citizenship troubles. अब उन बच्चों को क्या सिटीजनशिप दी जाए, कहाँ का नागरिक माना जाए, तो ये एक ऐसा विषय है जो यहाँ दिखाया गया है। Such that their stories were completely marginalised, और उनकी कहानियाँ ऐसी हैं कि वो पूरी तरीके से हाशिए पर हैं। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं उनका जीवन तो और भी ज़्यादा नारकीय होता है, उन्हें कोई नहीं अपनाता। तो उनकी कहानियाँ भी इस किताब में दिखाई गई हैं। Apart from women and children, the voices of Dalits during partition were also shrouded in silence. तो यहाँ केवल महिलाओं और बच्चों की बात नहीं हुई है, एक आवाज़ और थी जो कि दलितों की थी, वो भी यहाँ दबा दी गई साइलेंस में। Several of their narratives show, बहुत सारी जो उनके नैरेटिव्स हैं, बहुत सारी उनकी कहानियाँ हैं दलितों की, वो ये दिखाती हैं that they rarely consider themselves as Hindus और क्रिश्चियंस। तो वो मुश्किल से ही अपने आप को हिंदू या क्रिश्चियन मानते थे। उनकी समझ में, क्योंकि बहुत सारे दलित लोग कन्वर्ट हो गए थे और क्रिश्चियन बन गए थे, तो अब वो क्या करें, वो अपने आप को मुश्किल से ही इन दोनों में से कुछ मानते थे। Their distinctive identity, उनकी जो ये ख़ास पहचान थी कि वो दलित हैं और दलितों से क्रिश्चियन बन गए। Challenges like the inability to find refuge in shelter camps. तो ये जो उनकी ख़ास पहचान थी कि वो दलित थे, और ये एक चुनौती बन गया कि जो शेल्टर कैंप्स थे जहाँ शरण लेते थे ये रिफ्यूजीज़, तो इनको मुश्किल से ही वहाँ जगह मिलती थी। अगर जान पहचान में वहाँ सवर्ण होते थे या उच्च वर्ग के, उच्च जातियों के लोग होते थे, तो यहाँ वहाँ इनको जगह नहीं दी जाती थी। That were exclusively built for Hindus, Muslims and Sikhs. तो इन सब के लिए अलग अलग शेल्टर कैंप्स बने हुए थे, लेकिन दलितों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा और उनकी आवाज़ें भी यहाँ दिखाई गई हैं। तो Urvashi Butalia ने काफ़ी रिसर्च वर्क किया है इस किताब के लिए, पढ़ने लायक है। In reading these memories alongside facts, तो ये जो मेमोरीज़ हैं, यादें हैं, साथ में कुछ फैक्ट्स हैं, तथ्य हैं। She seeks to unearth, she seeks माने वो कोशिश करती हैं, टू अनअर्थ माने खोजने की, अ स्टोरी ऑफ पार्टीशन यानी बंटवारे की कहानी, दैट हैज़ रिमेन्ड अनटोल्ड, जो अब तक अनकही रही है। अ हिस्ट्री, एक ऐसा इतिहास, that has been rendered invisible, जो कि अदृश्य रहा है, by the dominant histories on partition, यानी बंटवारे के जितने इतिहास लिखे गए हैं प्रमुख रूप से, उनमें इन इतिहासों का वर्णन नहीं किया गया है जो Urvashi Butalia ने इस किताब में दिखाया है।
The word partition itself suggest, बंटवारा जो शब्द है वो खुद बताता है अ सिंपल डिवीज़न कि भाई एक बंटवारा हुआ, साधारण तौर पर ज़मीन को, ज़मीन के एक टुकड़े के दो हिस्से कर दिए गए। She argues, लेकिन वो तर्क करती हैं that it is inadequate to account for the wider traumas and upheavals that this event nurtured, कि भाई जो उथल पुथल लोगों के जीवन में आई, जो ट्रॉमा उन्होंने बर्दाश्त किया, जो मानसिक कष्ट उन लोगों ने झेला, उसका वर्णन ये पार्टीशन शब्द नहीं कर सकता। थ्रू आउट द बुक, इस पूरी किताब में she acknowledges the ethicality of such research for it requires vulnerable people to recall horrible details of their lives. Uh, वो ये एक्नॉलेज करती हैं, स्वीकार करती हैं कि ये थोड़ा एथिकल नहीं है, यानी नैतिक नहीं है, क्योंकि ऑफ सच रिसर्च, ऐसी जो रिसर्च है, ऐसी जो खोज है, लोगों से जा जाकर पूछा गया तो वो सब याद करते हैं। वल्नरेबल का मतलब जो दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। वल्नरेबल का मतलब ऐसे होता है जिसे चोट पहुंचाई जा सकती है। तो ये ऐसे परेशान लोग हैं जिन्होंने इतना झेला है, तो उनसे बार बार जाकर पूछना, मतलब उनके घावों को कुरेदना, जो घाव अब भर चुके हैं उनको वापस कुरेदना, और वो जो हॉरिफिक डिटेल्स हैं, वो जो भयानक घटनाएँ हैं उनके ज़िंदगी की, उनको वापस पूछना थोड़ा अनएथिकल लगता है, थोड़ा सा अन अनैतिक लगता है। इस बात को वो मानती हैं, लेकिन उनकी कहानियाँ सामने लाना भी ज़रूरी है, ऐसा भी वो मानती हैं। Compassion and empathy perhaps could be less than adequate in such circumstances. तो ऐसी परिस्थितियों में कंपैशन यानी दया होती है, एम्पैथी यानी जो हमारी सहानुभूति है लोगों के साथ, तो ये हमेशा कम पड़ जाती हैं ऐसी सर्कमस्टांसेस में, ऐसी परिस्थितियों में, है ना। लेस देन एडिक्वेट का मतलब जो सफिशिएंट नहीं होती, हमेशा कम पड़ जाती हैं। कितनी भी हम उनके साथ सिंपैथी रखें, दया, सहानुभूति दिखाएं, दया दिखाएं, लेकिन जो घाव उन्होंने झेले हैं उनके लिए कोई भी सहानुभूति, कोई भी दया नाकाफ़ी है। इस चैप्टर पर मेनली जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो प्लाइट ऑफ विमेन, प्लाइट माने दुर्दशा होती है। तो ड्यूरिंग पार्टीशन औरतों की जो दुर्दशा हुई, बंटवारे के दौरान औरतों की जो दुर्दशा हुई, उस पर आपको लिखने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है इस चैप्टर को बेस बनाकर। तो जितना अभी मैं हम लोगों ने डिस्कस किया, वो और मैंने आपको पिंजर के बारे में बताया, आप उसका एग्जाम्पल भी इस चैप्टर के questions का आंसर देते वक्त दे सकते हैं। आप गदर फिल्म का भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। और भी आपके पास बहुत सारी कहानियाँ होंगी इससे रिलेटेड आपने पढ़ी होंगी, तो उन सब का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। तो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में जो आपसे सवाल पूछे जाएँगे उनका आंसर देने के लिए अभी फ़िलहाल इतना आपके लिए सफिशिएंट होगा। कुछ मल्टीपल चॉइस questions भी हम देख लेते हैं इसी वीडियो में। पहला क्वेश्चन देखिए, Urvashi Butalia was born in, तो उनका जन्म हरियाणा में हुआ था। फिर Urvashi Butalia is an Indian author, भारतीय लेखिका हैं। Urvashi Butalia is a left wing author, यानी वो वामपंथी विचारधारा की लेखिका हैं। ये आपको सारे फैक्ट्स याद रखने हैं। The other side of silence is a, तो ये जो किताब है आपके सिलेबस में है वो क्या है, एक मेमोयर है, यानी संस्मरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द नॉवल, वैसे ये नॉवल नहीं मेमोयर है, अभी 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 आपने पढ़ा था। Specially deals with the trauma of, तो ख़ासकर इसमें जो दिखाया गया है, जो परेशानी दिखाई गई है, जो त्रासदी दिखाई गई है, वो विमेन, महिलाओं की त्रासदी दिखाई गई है। फिर देखिए, how many chapters are there in the book, तो इस किताब में टोटल आठ चैप्टर हैं और उनके नाम भी अभी आपने पढ़े थे, याद रखिएगा। The novel deals with the massacre of, तो किसके नरसंहार से संबंधित है ये जो पुस्तक है the other side of silence, ये सिखों के नरसंहार से संबंधित है। The other side of silence is oral history, यानी मौखिक इतिहास है। फिर देखिए, Urvashi Butalia tells the story of her, तो उन्होंने यहाँ अपने मैटरनल अंकल की कहानी सुनाई है, अपने मामा जी की कहानी भी सुनाई है। फिर the publishing house established by Butalia with Ritu Menon, तो रितु मेनन के साथ मिलकर Urvashi Butalia ने जो पब्लिशिंग हाउस स्थापित किया था उसका नाम था काली फॉर विमेन, ज़रूर याद रखिएगा। और जो उन्होंने खुद स्थापित किया अकेले उसका नाम है Zubaan books. The publishing house established by Butalia alone, तो अकेले उन्होंने स्थापित किया जुबान बुक्स और रितु मेनन के साथ मिलकर स्थापित किया था काली फॉर विमेन। दोनों को याद रखिएगा, मल्टीपल चॉइस questions में पूछा जाएगा। अच्छा, ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूंगी, धन्यवाद।